jammu kashmir क्रिकेट एसोसिएशन में हुए स्कैम को लेकर ईडी ने, यानी इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने उस समय के प्रेसिडेंट डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला को आज पेश होने के लिए कहा है। इसके लिए उन्होंने कल सम्मन भेजा था डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला को और उनसे कहा कि वो आज ईडी ऑफिस श्रीनगर में वहां पर पेश होंगे, वहां पर उनसे पूछताछ की जाएगी इस पूरे स्कैम को लेकर। आपको जानकारी दे दें कि इससे पहले भी ईडी ने कई बार सम्मन देकर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला को ऑफिस बुलाया और वहां पर उनसे कई प्रश्न जो हैं इस JKCA स्कैम को लेकर पूछे गए। काफी बड़े फंड्स की, करोड़ों रुपए के पैसे का घपला हुआ उनके प्रेसिडेंट जब वो थे इस एसोसिएशन के, उसी पूरे मामले को लेकर पहले तो सीबीआई ने इस पर चार्जशीट किया था डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला को और उसके बाद उसी चार्जशीट का हवाला लेते हुए ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग केस इस पर बनाया और अब ईडी ने डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला को पूछताछ के लिए अपने ऑफिस बुलाया और उनके साथ कुछ अन्य लोग भी हैं जिनको इस पूछताछ के लिए, उनको इन्वेस्टिगेशन क्वेश्चनिंग के लिए जो है बुलाया गया है। और आपको जानकारी दे दें कि ईडी ने ये केस फाइल किया था 2022 में, उसी के तहत जो है ये पूरी इन्वेस्टिगेशन इस समय की जा रही है। फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज की गई थी। jammu kashmir क्रिकेट एसोसिएशन को जो फंड्स आते थे करोड़ों रुपए के, उनमें कई बहुत बड़े लेवल की एक साइफनिंग की गई, पैसे की, पैसे का घपला किया गया, इरेगुलरिटीज की गई। उसी पर ये पूरी इस समय इन्वेस्टिगेशन जो है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की चल रही है। और एलिगेशन ये था कि जो JKCA का पैसा था, जो एसोसिएशन को पैसा आता था बीसीसीआई से, उसे पर्सनल अकाउंट्स में जो है ट्रांसफर किया गया JKCA द्वारा, यानी कि जो ऑफिस बेयरर थे और कुछ ऐसे लोग थे उनके पर्सनल अकाउंट में उन पैसों को ट्रांसफर किया गया, जो कि एक बहुत बड़ी वायलेशन होती है। उसी को देखते हुए ये सारा मामला ईडी ने prevention of money laundering act के तहत बनाया और उसी पर फिलहाल इन्वेस्टिगेशन चल रही है और डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला को पेश होने के लिए कहा है। कई एलिगेशन डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला पर भी लगे कि उन्होंने अपनी पोजीशन का मिसयूज किया जब वो प्रेसिडेंट थे इस एसोसिएशन के, और जो अपॉइंटमेंट्स की गई थी ऑफिस बेयरर की, वहां पर भी कई तरह की ऐसी अपॉइंटमेंट की गई जिससे कि इस पूरे आ, मामले को जो है एक तरह से इरेगुलरिटीज की गई थी, जो कि पूरे एक शक के घेरे में है। और बीसीसीआई जो स्पॉन्सर करता था पैसे, उस पैसे को साइफन ऑफ किया गया, वहां पर इरेगुलरिटीज की गई थी।
डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला JKCA प्रेसिडेंट रहे हैं 2001 से लेके 2012 तक। और जो ये स्कैम है, जो अभी इन्वेस्टिगेटेड किया जा रहा है सीबीआई द्वारा भी और इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट द्वारा भी, यानी कि दोनों जो प्रीमियर एजेंसीज हैं, इस मामले को लेके इन्वेस्टिगेट कर रही हैं। और ये जो पूरा घपला हुआ था 2004 से लेके 9 के बीच में ये सारी फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज हुई थी, जिनके लिए ये फिलहाल पूरी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। इससे पहले भी जैसे आपको जानकारी दी कि ईडी ने कई बार डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला से इस मामले को लेकर पूछताछ की है और ईडी ने भी जो चार्जशीट फाइल की गई थी prevention of money and laundering act के तहत अगेंस्ट डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, और आज उन्हें ईडी ऑफिस श्रीनगर में पेश होने के लिए कहा गया है। और 2022 जुलाई में ईडी ने चार्जशीट अपनी दाखिल की थी इस पूरे मामले को लेकर। ईडी ने इस जो कॉग्निजेंस ली थी, सीबीआई ने जो चार्जशीट फाइल की थी, वहीं से इसका पूरा संज्ञान लेते हुए डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, एहसान मीर, एहसान अहमद मिर्जा और, और अन्य कई व्यक्ति थे इस पूरे मामले में जो इन्वॉल्व थे, उनके खिलाफ इस पूरे मामले का कॉग्निजेंस जब उन्हें सीबीआई की रिपोर्ट का लिया तो मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत इस केस को बनाया गया और उस पर इन्वेस्टिगेशन की गई। अब मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2002 के तहत जो है आज उन्हें स्पेशल कोर्ट पीएमएलए कोर्ट श्रीनगर में पेश होने के लिए कहा है। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, एहसान अहमद मिर्जा, मीर मंजूर गंजफर और कई इनके अलावा ऐसे लोग हैं जिनके खिलाफ ये पूरा केस बना था। और 2022 में ईडी ने जून 2000, जून 4 2022 में इस पूरे मामले को फिलहाल उन्होंने उनके खिलाफ केस किए बनाया और उसके बाद से ही इन्वेस्टिगेशन जो है ईडी की मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट को लेकर चल रही है। और सप्लीमेंट्री कंप्लेंट भी इसमें फाइल की गई थी, लेकिन अभी तक ये जो पूरा जो मामला चला है, ईडी ने कम से कम 21 करोड़ और 55 लाख रुपए की जो एसेट्स हैं डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और उनके साथ जो दूसरे साथी हैं उनकी फिलहाल अटैच की है ईडी ने इस पूरे मामले को लेकर। और जैसे आपको जानकारी दी कि ईडी ने जो है इस कंप्लेंट की कॉग्निजेंस ली है और मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट केस इस पर बनाया। अब जो फाइल है सीबीआई ने 2018 में इस पूरे मामले को चार्जशीट किया था और कुल मिलाकर बताया गया कि तैंतालीस लाख उनहत्तर, तैंतालीस करोड़ उनहत्तर लाख रुपए का ये पूरा मामला है और जिसको आइडेंटिफाई किया गया कि ये क्राइम किया गया है, पूरा साइफनिंग ऑफ की गई है इतने पैसे की। और ये भी बताया गया कि काफ़ी पैसा जो है इसमें जा सकता है, जिसमें कि 50 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा का ये घपला हो सकता है। लेकिन अभी तक इस पूरे मामले में 21 करोड़ 55 लाख रुपए की जो है फिलहाल एसेट्स डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और उनके दूसरे अन्य साथी जो उस समय एसोसिएशन के मेंबर थे, ऑफिस बेयरर थे, उनकी प्रॉपर्टी को सीज कर लिया है। और डॉक्टर यानी कि डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला इसमें प्राइम जो एक्यूज माने जा रहे हैं, क्योंकि वो प्रेसिडेंट थे, उनकी प्रेसिडेंटशिप के दौरान ही इतना बड़ा स्कैम हुआ, इतने ज़्यादा करोड़ों रुपए का घपला किया गया। पर्सनल अकाउंट्स में जो ऑफिस बेयरर थे और दूसरे अन्य उसमें लोग थे, उनके अकाउंट में ये पैसे ट्रांसफर किए गए, जो सीधे तौर पर वायलेशन थी और साइफनिंग की गई थी। फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज जो हैं वो सामने होकर आई कि बहुत बड़ा स्कैम jammu kashmir क्रिकेट एसोसिएशन में किया गया। आज उसी के चलते हुए पूछताछ के लिए डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला को ईडी ऑफिस श्रीनगर में पेश होने के लिए कहा है।